तो नमस्कार दोस्तों, आपने पिछली वीडियो को बहुत प्यार दिया है, आपने ये भी पूछा है कि एक्चुअली में tank to tank mileage कितनी आती है। तो आज की वीडियो में मैं आपको tank to tank mileage दिखाने वाला हूँ। जो फ्लाईओवर, जिस फ्लाईओवर पे हम कल चल रहे थे वो ये वाला फ्लाईओवर था, लेकिन वहाँ पर कोई भी पेट्रोल पंप नहीं होता ऊपर, इसलिए मैं उसी फ्लाईओवर के नीचे जा रहा हूँ। पेट्रोल भरवा के मैं गाड़ी ऊपर लेके जाऊँगा हाईवे के ऊपर, वहाँ से हम चेक करेंगे tank to tank mileage में कितना होता है। मैं सिटी के बीच से भी tank to tank mileage check कर सकता, लेकिन बाद में ट्रैफिक इतना ज़्यादा हो गया था, वहाँ से पेट्रोल पंप की तरफ टर्न करना, फिर वहाँ से निकल के इस पुल के ऊपर जाना, माइलेज वहीं पर ऐसे ड्रॉप हो जाएगी। तो एक्चुअली हमें पता नहीं चल पाएगा हाईवे के ऊपर कितनी माइलेज देता है। तो चलिए सबसे पहले हम tank to tank mileage check करने, टैंक फिल कराते हैं। भाई साहब अभी चल रहे हैं हम सिक्स्थ गियर के ऊपर और सिक्सटी सिक्स के आसपास की स्पीड, सिक्सटी सिक्स से लेके सेवेंटी टू तक हम स्पीड को मेंटेन कर रहे हैं। और अभी जो माइलेज दिखा रहा है हमें वो तेईस पॉइंट नाइन की माइलेज दिखा रहा है। आपको अगर देख दिख पा रहा होगा तो देखिए तेईस पॉइंट नाइन की माइलेज। और अभी तक हमने स्पोर्ट्स मोड को कैसे सोच के रखा हुआ था, सॉरी अभी तक हमने स्पोर्ट्स मोड को कैसे सोच के रखा हुआ था कि भैया स्पोर्ट्स मोड के अंदर हमें माइलेज नहीं मिलती और पावर अच्छी खासी मिलती लेकिन माइलेज नहीं मिलती। लेकिन मुझे जहाँ तक लग रहा है कि स्पोर्ट्स मोड मैनुअल के अंदर सबसे ज़्यादा माइलेज मिल सकती है। हम मज़ा आ गया यार, अगर डीजल की माइलेज पेट्रोल के अंदर मिल रही है तो और क्या चाहिए। एक मिनट गियर अप कर लेता हूँ मैं, माइलेज डाउन हो जाएगी नहीं तो। अच्छा स्पीड थोड़ी कम है, बोल रहा है कि भैया थोड़ी स्पीड बढ़ाओ पहले, तभी तो तभी तो हम गियर को अप डाउन करेंगे। लो साठ की स्पीड पहुंच जा भाई, पहुंच जा पहुंच जा। अभी भी नहीं करेगा ये गियर को अप, तो थोड़ा सा और स्पीड बढ़ाते हैं हम, सिक्सटी वन। मज़ा आ गया। या तो ये एम I D खराब है या मेरी माइलेज इतनी है ही। <laughs> अगर आप इंस्टा फी के ऊपर भी देखेंगे ना, इंस्टा फी के ऊपर भी देखेंगे वो पंद्रह से ऊपर ही चल रहा है। तो और जो आर पी एम मीटर है वो देखिए। अभी मैं व्लॉगिंग थोड़ा बंद करता हूँ क्योंकि अभी थोड़ा सा ट्रिकी एरिया आने वाला है। देखो भाई हम रुक गए उसी जगह पे जहाँ कल रुके थे। इससे पहले कि माइलेज थोड़ी और ड्रॉप हो जाए मैं आपको दिखा देता हूँ एक्चुअल में कितनी माइलेज दे रही है गाड़ी। अभी अभी दे रही है ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स की माइलेज। मैंने स्पोर्ट्स मोड पे पूरी गाड़ी चलाई मैनुअल के अंदर, पांचवें गियर के अंदर चलाई थी और साठ से लेके सत्तर के आसपास की स्पीड रखी है। तो उस हिसाब से अभी हम चेक करेंगे tank to tank. जैसे ही कोई पेट्रोल पंप दिखता है हमें थोड़ा आगे जाना है वाशी की तरफ, नवी मुंबई की तरफ, वहाँ से हम चेक करते हैं कितना माइलेज निकल के आता है एक्चुअली में।
चेक कर दो।
हम्म ठीक है भाई, हमने तेल डलवा दिया है अभी। अब आपको दिखाता हूँ कि मैं तेल का टैंक जो है पूरा फुल हो चुका है। अभी इसको रीसेट कर लेता हूँ सबसे पहले। अरे ट्रिप बी को रीसेट करूँगा मैं। ट्रिप बी में उन्नीस पॉइंट दो की है और ट्रिप ए के अंदर sixty three point three kilometre चल चुकी है और तेरह पॉइंट छः की माइलेज दिखा रहा है। और ट्रिप बी के अंदर बारह पॉइंट छः किलोमीटर चला है, नाइनटीन पॉइंट टू की माइलेज दिखा रहा है। इसको रीसेट करते हैं।
अब ये हो गया रीसेट, अब माइलेज एक्चुअली मालूम चलेगी। अब ये जो हाईवे है ये मिक्स्ड हाईवे है, सिटी जैसा हाईवे भी है और इसके अंदर ट्रैफिक भी मिलता है। तो देखते हैं अभी एक्चुअली में कितनी माइलेज निकल कर आती है, ठीक है। देख लो भाई ये सिनेरियो है, ये हाईवे होने वाला आगे जाके, तो थोड़ा सा माइलेज में अभी देखो टेन पॉइंट थ्री की दिखा रहा है, पता नहीं आगे जाके कितना दिखाएगा क्योंकि आगे जाके हाईवे है, थोड़ा सा ये ट्रैफिक जो है स्मूथली रन करने लग जाएगा। अब देखते हैं कितना निकल के आता है। चलो ये जो ट्रैफिक है ना ये सारी माइलेज ड्रॉप करवा देगा क्योंकि फिफ्थ गियर से ऊपर जा ही नहीं पा रही गाड़ी। मैं स्पोर्ट्स मैनुअल मोड के अंदर चला रहा हूँ और माइलेज अभी सिक्सटीन पॉइंट फाइव की दिखा रहा है। अब tank to tank के अंदर वो डिफर कर सकता है, tank to tank के अंदर सत्रह दिखा सकता है, क्योंकि जहाँ से मैं निकला है पेट्रोल भरवा के वहाँ पर क्या था कि वहाँ थोड़ा ट्रैफिक था, ट्रैफिक जैम टाइप का लगा लीजिए। और ये जो हाईवे है ये मतलब इतना ही पैक्ड रहता है हमेशा, कितना भी कोशिश कर लो कि इससे कम ट्रैफिक इस रोड के ऊपर नहीं मिलने वाला, इससे ज़्यादा मिल सकता है क्योंकि ये नवी मुंबई और मुंबई का एक कनेक्टिंग रोड है। tank to tank दिखाऊंगा ना, यहाँ से जहाँ मैंने तेल डलवाया था वहाँ से लेके मेरा पूरा घर जो है, जो एक्सप्रेसवे है वहाँ तक का जो रोड है पूरा कवर करके दिखाऊंगा, तभी कुछ जो फ्यूल इकॉनमी है उसको मालूम चल पाएगा कि एक्चुअली में निकलती कितनी है एवरेज। एक और बात, अगर आप सोच रहे हैं कि मैनुअल के मोड के अंदर आप मैनुअल गाड़ी की तरह चलाने के लिए, ऐसा नहीं है। देखिए इसका जो मैनुअल गियर बॉक्स है वो सर्टेन स्पीड के बाद भी अपना गियर चेंज करवाने की परमिशन देगा आपको। मतलब लगा लीजिए आप सोच रहे हैं कि दस के बाद आप तुरंत सेकंड गियर लगा लेंगे, ऐसा नहीं होगा। आप मतलब पंद्रह के बाद आप सेकंड गियर को शिफ्ट कर पाएंगे। तो एक सर्टेन आर पी एम के बाद ही या फिर सर्टेन स्पीड के बाद ही ये अपना गियर चेंज करने की परमिशन देगा हमको। तो ये सोच रहे हैं जो आप कि मैनुअल के अंदर हम इसको चला सकते हैं, हाँ हायर स्पीड के ऊपर आप मैनुअल को आराम से चला सकते हैं, सिक्स्थ गियर के ऊपर आप आराम से लेके जा सकते हैं, लेकिन छोटे गियर्स के अंदर ये दिक्कत चीज़ है। अब जाएगी पूरी माइलेज, अब फिर से ट्रैफिक जाम लग गया है और आगे टोल टैक्स है। अब माइलेज सिक्सटीन पॉइंट सिक्स की दिखा रहा था, अब सिक्सटीन पॉइंट फोर की दिखा रहा है। इकोनॉमी मोड में ऑटोमेटिक में चल रहा हूँ। या क्या हुआ सामने सामने मेरे सामने इस टोल बूथ के अंदर क्या है कि फास्ट टैग का कोई सिस्टम नहीं है, साथ साथ इसके बाद कोई बैरिकेड्स होते हैं वो भी नहीं है, फाटक वाटक है वो भी नहीं है, कुछ नहीं है। तो यहाँ पे सिर्फ आदमी खड़े होते हैं। तो एक टैक्सी वाले ने क्या, जो काला पीला टैक्सी वाला होते हैं ना, उन्होंने क्या किया, जैसे ही वो बंदा सामने आके उसको रोकने की कोशिश किया, उसने वैसे ही एक्सीलेटर दे दिया। और जैसे ही एक्सीलेटर दिया, मतलब रोकने की बहुत कोशिश की, हाथ पकड़ने की कोशिश की, लेकिन नहीं पकड़ पाया। मतलब क्या भाई साहब, और जो बंदा था उसका अगर हाथ थोड़ा और पकड़ लेता ना, वो हाथ में झटका लग के कंधा निकल जाता उसका। यार चालीस रुपये बचाने के चक्कर में टैक्सी वाले ना, उसको बहुत बड़ा क्राइम हो जाता उसके लिए। सिक्सटीन पॉइंट वन की माइलेज आती है, नाइन किलोमीटर्स हम चल चुके हैं। सिक्सटीन किलोमीटर के हिसाब से नाइन किलोमीटर चलने वाला जो माइलेज है मेरे हिसाब से मतलब पेट्रोल गाड़ी के लिए ठीक ठाक है। कंपनी क्लेम करती है सेवनटीन की एम पी एल की। और ये पूरी जो ट्रिप है मैंने मिक्सचर में चलाई है, इकॉनमी मोड पे, सिटी मोड पे और स्पोर्ट्स मैनुअल मोड पे, दोनों के अंदर मतलब मिक्स चलाया है, क्योंकि आ, कई जगह पे एक्सट्रीम ट्रैफिक था, वहाँ पर स्पोर्ट्स मोड भी चलाना थोड़ा लॉजिक नहीं बनता। लेकिन जैसे ही ट्रैफिक जैम थोड़ा सा ओपन होता है, मतलब हल्का सा लूज होता है, मतलब फ्री फ्लो होना स्टार्ट होता है, उस कंडीशन के अंदर स्पोर्ट्स मोड थोड़ा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि एकदम से पीछे वाले हॉन्क करने लग जाते हैं और थोड़ा सा ना एकदम लगता है कि हम पीछे रह गए, इसलिए हम थोड़ा सा स्पोर्ट्स मोड एक्टिव करके हमने चलाया गाड़ी को। तो सिक्सटीन पॉइंट वन की माइलेज मेरे हिसाब से लगभग लगभग ओके कंडीशन के अंदर है। लेकिन अगर ये एक्चुअली में इतना निकल के आती है, मतलब एक किलोमीटर भी थोड़ा कम आए तो भी चलेगा, एक किलोमीटर ज़्यादा है तो चलेगा, लेकिन अगर इससे थोड़ा बहुत और कम आती, तेरह के आसपास आती, तो मुझे बहुत डिसअपॉइंटमेंट होगा, है ना। और दूसरे ट्रिप ए की देखूँ माइलेज, ट्रिप ए की जो माइलेज निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है thirteen point nine K M P L. Thirteen point nine K M P L मतलब अरे यार इतना कम निकल के आएगा। लेकिन ये ओवरऑल एवरेज निकाल रहा है, जितना हमने सेवेंटी टू किलोमीटर चले उसके हिसाब से निकाल रहा है। चलिए आगे देखते हैं। और यहाँ पर मैं काम कर लेता हूँ अपना, उसके बाद जो रिटर्न जाएंगे तब मैं आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअली में कितनी माइलेज आती है जो एक्सप्रेस वे है ना वहाँ पर। फाइनली हो गए यहाँ का काम। आप दूसरी वीडियो के अंदर जान जाएंगे कि यहाँ का काम क्या था। यहाँ की वीडियो मैंने शूट कर ली। अब चलते हैं अभी अगले अपना जो वीडियो शूट कर रहे थे कंटिन्यूसली करते हैं। अभी एवरेज दिखा रहा है तेरह की, और देखते हैं tank to tank में कितना निकलेगा। लेकिन उससे पहले हमें वो हाईवे क्रॉस करना है, जो फ्लाईओवर था मैंने आपको दिखाया था ना, वो क्रॉस करना ज़रूरी है, तभी हमें आपको एक्चुअली माइलेज बता पाऊंगा कितना पड़ता है। टोल ना एक जाल सा बनाया हुआ है कि हर जगह से कहीं ना कहीं से रास्ता निकाला हुआ, रास्ता निकाला हुआ है। मतलब अरे इतना बड़ा टोल है वाशी, मतलब ये जो टोल है ये पुणे को कनेक्ट करता है मुंबई से, जितने भी पार्ट्स हैं मुंबई के अलावा जो नीचे की तरफ निकलते हैं उन सबको कनेक्ट करता है ये। और इसके ऊपर इतनी भीड़, मतलब थोड़ा तो कुछ करो यार। फास्टैग के लिए सिर्फ दो ही लेन है, चलो क्या करें। चलो भाई उस ट्रैफिक से थोड़ा निकल गए हैं और अभी थोड़ा सा जो हाईवे नहीं था उसके ऊपर जाने की कोशिश करते हैं। चलो जी अब ट्रैफिक से निकल चुके हैं, अब जो हाईवे है ना उसके ऊपर जाएंगे हम लोग। वहाँ पर एक्चुअली थोड़ी बहुत माइलेज इंक्रीज हो सकती है। मैं स्पोर्ट्स मैनुअल में चला रहा हूँ फिर से, तो स्पोर्ट्स मैनुअल में एक्चुअली अच्छी माइलेज निकल के आती है। और बाकी जो मोड्स होते हैं ना उसके उसमें क्या दिक्कत है, उसमें गाड़ी खुद ब खुद डिसाइड करती है कौन से गियर में चलना है। स्पोर्ट्स मैनुअल में हमें मौका मिलता है कि हम एक्चुअली में डिसाइड कर सकते हैं। और ये स्पीड लिमिटर आ गया है यहाँ पर। अभी माइलेज मुझे मुझे दे रहा है thirteen point zero K M P L की। अब देखते हैं कितना निकाल पाते हैं। अभी स्पीड के ऊपर ब्लॉगिंग करना थोड़ा डेंजरस रहता है, इसलिए मैं बंद कर रहा हूँ ब्लॉगिंग। चलो पेट्रोल है, चलो यहाँ तक पहुँचो, ठीक है। थोड़ा सा थोड़ा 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 यहाँ तक आन दो आन दो बस। कहाँ जा रही है?
अभी से एयर देता है ना तो बाहर ही आता है।
अच्छा चलो
ऐसा है।
छेद बनाएंगे और डालो, डालो यहाँ तक डालो बस। तो आप लोगों ने देखा कि पेट्रोल डला है three point six seven litre और अभी हम चल चुके हैं लगभग लगभग thirty nine point nine kilometre. अब अपने कैलकुलेटर पर जाते हैं, अब देखते हैं कितना आता है एक्चुअली में। ये आ गया thirty nine point nine divided by three point six oh sorry six seven, तो माइलेज निकल के आती है दस किलोमीटर पर लीटर। अब ये माइलेज जो है ये इफ़ेक्ट करती है क्योंकि हमने सिटी के अंदर भी चलाया, हाईवे के अंदर भी चलाया और मतलब मिक्स कंडीशन के अंदर चलाया, ट्रैफिक लाइट्स के ऊपर खड़े हुए। तो एक्चुअली में जो माइलेज है <laughs> ये मिक्स्ड कंडीशन के अंदर है। तो मैं कहूँगा कि ये वाला जो mileage test है ये सिटी सिटी के अंदर है, हाईवे पे तो हम टच कर ही नहीं पाए ना। और अगर आप इसके ऊपर देखेंगे तो ये पंद्रह की शो कर रहा है और जो ये दूसरे वाला है ये जो शो कर रहा है fourteen point one K M P L की शो कर रहा है। तो आ, मैं कहूँगा कि अगर चालीस किलोमीटर पे तीन सौ रुपये लग रहे हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा है इस टाइम पे। और इसके अंदर बीच में हम ट्रैफिक के अंदर खड़े हुए थे, लाइट्स के ऊपर खड़े हुए थे, काफ़ी टाइम हम बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक के अंदर भी चले थे और थोड़ा सा पैच हम हाईवे के ऊपर भी चले थे। तो अगर ये माइलेज निकल के आ रही है दस के आसपास तो मतलब क्या कहें, माने कि ना माने। एक्चुअली जो हाईवे की माइलेज होगी हाईवे के ऊपर ही हम कैलकुलेट कर सकते हैं, और जो वैसी वाली माइलेज सिटी वाली माइलेज है, सिटी की माइलेज दस के आसपास आएगी। तो आप सोच सकते हैं कितनी माइलेज आने वाली है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्प करेगी गाड़ी को परचेस करते टाइम पे कि कौन सी गाड़ी सही रहेगी, ऑटोमेटिक सही रहेगी, मैनुअल सही रहेगी। मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।